दोस्तों हर को यह चाहता है कि वो किसी ऐसे देश का रुख करे जहां पर लड़किया कोडियों के भाव मिलें आजकल के जमाने में ये सोसल मीडिया पर जिस तरीके से उल्याम चीज़े दिखाए जा रही है इसकी वज़़ा से कम से कम उमर का लड़का आजकल सारी एक समत बनाने के बारे में सोचता है अगर आपके दिमाग में भी कोई ऐसी चीज़ चल रही है तो ये देश आप के लिए ही है तो कमेंट में आकर उस देश का नाम हमें लिख कर बताना बिल्कुल भी मत भूलेगा और अगर नहीं जानते हैं तो हमारे साथ इस वीडियो के आंट तक बने रहेगा दोस्तो आज की इस वीडियो में हम आपको एक ऐसे देश के बारे में बताएंगे जहां के लड़किया मर्दों के लिए तड़पती हैं जिया दोस्तो इस देश के आपादी तीन चौथाई यानि कि अगर इस देश में 75 लड़किया है तो वहीं 25 लड़के हैं तो 75 लड़किया है अब इस बात को पूरे दुन्या के सामने accept कर लिगा है कि इस देश को मर्द की जरूरत है कोई भी मर्द चाहे वो किसी भी कास्ट से जाती ये धर्म से बिलों करता हो इस देश के महिराओं के अगर सारी रिक सिक्ष इसी भी महिला से सारी रिक संपन्द बनाता है तो उसे करोडों की तादाद में रुपए दी जाएंगे अगर आप उस देश के किसी भी लड़की से जाकर विवाह करते हैं तो आपको शादे करते वक्त एक ब्रैंड नियू कार एक घर और साथ दस लाख रुपए और एक सरकारी नौकरी के साथ है आपके जीवन भर का खर्चा वहां की सरकार उठाएगी इस देश के पास भरपूर पैसा है पर लड़कियों के मुआमले में ये काफी ज़दा गरीब है दोस्तो चलिए आपको बिताते हैं कि ये देश कौन सा है इस देश का नाम है वियत नाम जी है दोस्तो ये वियत नाम देश दुनिया का एकलोता ऐसा देश है जहां पर महिलाओं की तादाद इतनी ज़्यादा है कि वहां के सरकार अब परिशान हो चुकी है इन महिलाओं के सारी लिख सुख को पूरा करते-करते यहां की सरकार अब हर एक कुरूष को बिमार कर चुकी है दोस्तों अगर आप भी एक लड़के हैं अगर आप चाहते हैं कि इसी एक साथ आप कई सारी लड़कियों के साथ सारी एक संबंद बनाए तो इस देश काड़ों के जरू कीजेगा दोस्तों अगर आपको मेरी इट्परमिशन अच्छी लगी तो वीडियो को लाइफ कर चानलों को जरू सब्सक्राइब कर लिजेगा ताकि ऐसी इंटरस्टिंग और नॉलिजबल वीडियों साथ कभी भी मिस ना कर पाएं दोस्तों इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलेगा आपका कीमती समय देने के लिए हमें धन्यवाद